क्षेत्र में आवश्यक उद्योग के प्रशिक्षण के लिए पहल करना आवश्यक है। औद्योगिक विकास के लिए प्रशिक्षित श्रमिक शक्ति आवश्यक होती है। उद्यमियों की इस जरूरत को समझते हुए बुटीबोरी मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन ने बेरोजगार युवाओं के लिए प्रशिक्षण का आयोजन किया है।
जिला कलेक्टर रवींद्र ठाकरे ने कहा कि यह प्रशिक्षण एक कुशल जनशक्ति का निर्माण करेगा। जिला कलेक्टर द्वारा बुटीबोरी इंडस्ट्रियल इस्टेट में संस्थान के सभागृह में कौशल प्रशिक्षण पूरा करने वाले युवाओं को प्रमाण पत्र दिए गए। वह उस समय मार्गदर्शन करते हुए बोल रहे थे। इस अवसर पर जिला परिषद के मुख्य कार्यकारी अधिकारी योगेश कुंभेजकर, बुटीबोरी मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन के अध्यक्ष प्रदीप खंडेलवाल, कोलियर्स इंडिया थर्मल के सेल्स डायरेक्टर और एक्सपोर्ट आलोक नागर उपस्थित थे। रेफ्रेक्टरीज ने पहला प्रशिक्षण सत्र पूरा कर लिया है और वेल्डिंग प्रशिक्षण का दूसरा सत्र शुरू होगा। प्रशिक्षकों को अपने गांव जाना चाहिए और वहां के बच्चों को इस प्रशिक्षण के महत्व को समझाना चाहिए और उन्हें प्रोत्साहित करना चाहिए। इसलिए औद्योगिक क्षेत्र के लिए प्रशिक्षित श्रमिकों को प्राप्त करना सुविधाजनक होगा। जिला कलेक्टर ने कहा, यह प्रशिक्षण महत्वपूर्ण है और निश्चित रूप से प्रशिक्षकों को लाभान्वित करेगा। प्रशिक्षण नियोजन के लिए आने वाली कठिनाइयों को दूर करने के लिए प्रशिक्षण प्रदान करने पर जोर दिया जाना चाहिए। प्रशिक्षण भवन के मुद्दे को जल्द से जल्द हल किया जाएगा, उन्होंने कहा। इस बात पर जोर दे कि बच्चे इस प्रशिक्षण का सबसे अधिक लाभ कैसे उठा सकते हैं। कोरोना वायरस के संक्रमण के कारण इस काम में देरी हुई है। कलेक्टर ने कहा कि अब घटना घट रही है, इसे तेज किया जाएगा। गार्डियन मंत्री द्वारा प्रशिक्षण शुरू किया गया और पहले बैच का प्रशिक्षण पूरा हो गया है। प्रमाण पत्र देकर खुशी हुई। मुख्य कार्यकारी अधिकारी योगेश कुंभेजकर ने कहा कि अधिक से अधिक लाभार्थी इस प्रशिक्षण का लाभ उठाए और कुशल और कुशल बने, जिससे जनशक्ति निर्माण में वृद्धि होगी। उन्होंने कहा कि इस तरह के प्रशिक्षण अन्य जिलों में भी आयोजित किए जाने चाहिए। बुटीबोरी मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन के अध्यक्ष प्रदीप खंडेलवाल ने शिविर के संगठन के बारे में विस्तृत जानकारी देते हुए कहा कि प्रशिक्षित श्रमिकों द्वारा उद्योग को प्रशिक्षण दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि वह बच्चों को आईटीआई में प्रशिक्षित करेंगे और उन्हें यहां उद्योग में नौकरी देंगे। इस प्रशिक्षण कार्यक्रम में नॉटरेड लगाए जाएंगे। यह प्रक्रिया को समझाया जाएगा। प्रशिक्षणार्थियों को वजीफा भी दिया जाएगा। इस क्षेत्र के गणेशपुर में गैर सरकारी संगठनों द्वारा महिलाओं को हथकरघा और कढ़ाई का प्रशिक्षण दिया जा रहा है। प्रशिक्षित महिला श्रमिकों को उद्योग समूह मिलेगा, वे उद्योग में शामिल होंगे। प्रशासन को इस पहल में सहयोग करना चाहिए, उन्होंने कहा। आलोक नगर बिक्री निदेशक थर्मल और एक्सपोर्ट्स कैलोरीज इंडिया और समीर काजी ने मार्गदर्शन प्रदान किया। गणमान्य व्यक्तियों के हाथों प्रशिक्षकों को प्रमाण पत्र वितरित किए गए। इस अवसर पर बुटीबोरी मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन के पदाधिकारी शशिकांत कोठारकर उपस्थित थे।